हलो गाईज मैं अफजर आपका भाई आपके साथ में वेरे गड़ मॉनिंग अलापी हो आप सब अच्छे होंगे आपकी दोवसे मैं भी बहुत अच्छा हूँ तो काको का तो नाम सुने हो तो काको सुरुज मंदिर का भी आप नाम जरूर सुने होंगे तो चली वहां भी ले इसमें भगवान विश्णुक की एक एतिहासिक मूर्ती अस्थापित है अगर काको मंदिर आप नहीं गहें तो चली आज हम आपको घुमाते हैं किस तरीके से काको मंदिर है और यहां पर देखा जाये तो चारो कोना पर एक एक मंदिर और है तो वहाँ पे सक्ति पीठ है वो भी आपको हम दिखलाने की कोशिस करेंगे और यहां का मानना है कि अगर सुर्ज मंदिर में विवा होती है तो राधा कृष्ण के तरह जिंदगी बेतित करते हैं लोग तो वही दिखलाने के लिए आज हम लोग पहुंचे काको सुर्ज मंदिर तो चलिए और चलिए आपको मंदिर परिश्यत के अंदर भी लेके चलते हो और यहां पर क्या क्या है वो भी आपको दिखलाने ही कोशिस कर रहे है तो वीडियो को इसकीप ना करें चलिए वीडियो को भाशकर का यहां पे पर्तिमा इस्थापित की गई है और किस तरीके से वह भी आ को YouTubers को रखा गिया, और यहां पर दो-तीन परतिमा और है उसके बारे में भी आपको डिटेल देंगे कि इस तरीके से यहां पे विराजमान की गई है तो वह चलिए तमाम अपडेट आपको हम दे रहते हैं चली वीडियो को आगी के उनकरता है देखा जाए तो यहाँ पर खड़े हुए है तो इतना जादा सुखून मिल रहा हूँ ठंडी ठंडी जब हवा लग रही है जिस्मों में यानि कि बॉड़ी में जैसी ठंडी ठंडी हवा लग रहा हूँ अनन्द मिल रहा है इतना कि बता नहीं सकते हैं मेरे पास अलफाज नहीं कि कितनी ज्यादा ठंडी हवा चल रही है और अभी वक्त है सुभा का तो इसके वेश से और अच्छी लग रहे हैं और देखा जाए तो यह पूरा इस पेस देखा जाए तो पूरा का पूरा नीट अन बीवी कमाल का मकवरा है और दूसरी तरफ सुर्ज मंदिर काको वाली है तो दोनों को एक अटूट बंधन दे रहा है और किस तरीके से वो भी आपको हम देखलाने की कोशिस कर रहे हैं यह तलाव ही नहीं है यह मुहाबबत नहीं तो और क्या है कर दो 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 खलाव है